Hello friends, welcome back to my channel Topper Study. तो आज का हमारा टॉपिक होने चला है W B C S के ऊपर, ठीक है। जो W B C S सोलह तारीख होने वाला है, तो उनके लिए कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स करने वाला है, जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा, एग्जाम रिलेटेड क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं, ये लास्ट मिनट सजेशन समझ सकते हो आप लोग, ये पार्ट वन है, दो तीन पार्ट करने वाले, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम W B C S के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देख लेते हैं क्या क्या W B C S के एग्जाम के रिलेटेड कौन कौन से करंट अफेयर्स हो सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं सेशन को। तो स्टार्ट कर सेशन को आज को। तो क्या हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन आज का? तो फर्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा एग्जाम में। क्या क्वेश्चन है? Fifteenth BRICS summit twenty twenty three was hosted by which country? कौन से कंट्री ने फिफ्टींथ जो ब्रिक्स समिट होस्ट किया है? तो ये हो जाएगा साउथ अफ्रीका ने होस्ट किया है। नाउ ये भी पूछ सकता है जो फोर्टीन एडिशन हुआ था, जो फोर्टीन समिट हुआ था ब्रिक्स का, वो कहाँ पे हुआ था ट्वेंटी ट्वेंटी टू में? वो चाइना में हुआ था, ओके। एंड फिफ्टीन समिट कहाँ पे होने वाला है? ये फिफ्टीन नहीं, ये सिक्सटीन समिट होगा, तो कहाँ पे होगा? तो ये रशिया में होने चला है, okay. Next question, question number two, which state has become the fully first fully e governance state of India? तो कौन सा स्टेट हो जाएगा फर्स्ट बना है? तो ये हो जाएगा केरला स्टेट, जो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में ये बना है first fully e governance state of India. Next question, question number three क्या बोला गया? Which country has won the men's F I H hockey world cup twenty twenty three title? तो कौन से कंट्री ने जीता है? तो ये जीता है जर्मनी ने। जर्मनी का ये कौन सा टाइटल है? Third title. And host कौन होगा? तो होस्ट हो जाएगी यहाँ पे इंडिया ने इसको होस्ट किया है। Next question, question number four, who has been appointed as the Central Vigilance Commissioner, मतलब C V C of India. मतलब अपॉइंटमेंट से भी क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम में, ओके। तो C V C कौन होगा? तो हो जाएगा प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को अपॉइंट किया गया है। Next question, question number five, the Kapileshwar temple has been included in the protected monuments list of A S I is located in which state? कौन से स्टेट में लोकेटेड है ये? तो ये हो जाएगा उड़ीसा स्टेट में लोकेटेड है, okay. Next question, question number six, which city has become the first Indian city to city to join the World Cities Cultural Forum? ठीक है, W C C F में ज्वाइन किया है कौन सा फर्स्ट इंडियन सिटी? तो ये हो जाएगा बेंगलुरु। बेंगलुरु कौन से स्टेट में है? तो बेंगलुरु कर्नाटका स्टेट में है। Next question, question number seven, the eighty G twenty summit twenty twenty three was hosted by which country? Very very important होगा ये, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये जरूर पूछेगा, जी ट्वेंटी के कुछ भी पोर्शन से एग्जाम में पूछेगा। तो जी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का जो हुआ है इस बार का एटीन समिट, वो कहाँ पे हुआ है? तो ये इंडिया ने किया है, ओके, सबसे इंपॉर्टेंट है ये। Now important points क्या होगा?
कौन से जगह पे हुआ? ये भारत मंडपम पे हुआ है, जो कहाँ पे? ये न्यू दिल्ली पे। जी ट्वेंटी एस्टैब्लिशमेंट का हुआ है नाइनटीन नाइंटी नाइन में। जो न्यू एडेड मेंबर्स कौन कौन है? तो अफ्रीकन यूनियन जो न्यू एडेड मेंबर है। ओके, तो टोटल कितना हो गया? इक्कीस मेंबर, जिसमें से नाइनटीन कंट्रीज है एंड दो यूनियन है, एक हो जाएगी European Union and other newly join African Union. ठीक है, इक्कीस मेंबर्स है जी ट्वेंटी में अभी। Now seventeen जो जी ट्वेंटी ट्वेंटी टू हुआ तो वो कहाँ पे होता है? जकार्ता इंडोनेशिया पे होता है। नाइनटीन जो होने वाला है ट्वेंटी फोर में वो कहाँ पे होगा? वो ब्राजील में होने वाला है। ठीक है, तो ये पूरा पॉइंट जो सभी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम के लिए। Next question, question number eight, who has become the first women chairperson of the railway board? कौन बने first women chairperson of the railway board? तो बने Jaya Verma Sinha. Next question, question number nine, which of the following cities has become the first wetland city of India? कौन से सिटी पहले वेटलैंड सिटी बने इंडिया के? तो बने ये उदयपुर सिटी, जिसको उदयपुर को और भी एक नाम से जाना जाता है, वो कौन सा नाम है? तो हो जाएगा city of lakes, city of lakes पे जाना जाता है। Next question, question number ten, the Statue of Equality is located in which state of India? कौन से स्टेट में स्टैचू ऑफ इक्वालिटी लोकेटेड है? तो ये हो जाएगा तेलंगाना में न्यूली जो इनॉग्रेट किया गया। ये कहाँ पे होगा? तेलंगाना हैदराबाद पे। Now statue का नाम किसके ऊपर है? ये संत रामानुजा के ऊपर है, रामानुजाचार्य के ऊपर है। एंड प्लेस कहाँ पे होगा? हैदराबाद तेलंगाना। हाइट कितना है इसका? हाइट हो जाएगा दो सौ सोलह फीट इसका हाइट है। Okay, next question, question number eleven, who has been named as the global ambassador of the men's O D I World Cup twenty twenty-three by I C C? तो आई सी सी ने किसको किया गया था? तो ये हो जाएगा ग्लोबल एम्बेसडर हो जाएगा सचिन तेंदुलकर को किया गया था इस बार वर्ल्ड कप ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का। Next question, twelve number question क्या बोला गया? Foreign Minister S Jaishankar has been unveiled the statue of Mahatma Gandhi in which country? कौन से कंट्री में? तो ये हो जाएगा पैराग्वे में। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट होगा, ऐसे तरह के क्वेश्चन भी wbcs में पूछा जाता है। Next question, question number thirteen क्या बोला गया? Which of the following Indian destination has been selected at the Time Magazine's World Greatest Place of the Year twenty twenty-three? तो कौन से दो प्लेस हो जाएगा? यहाँ पे दो प्लेस होगा। ठीक है, एक हो जाएगा लद्दाख एंड अदर वन हो जाएगा मयूरभंज। मयूरभंज कौन से स्टेट में? तो हो जाएगा उड़ीसा में। ठीक है, लद्दाख क्या हो? लद्दाख तो हमारे यूनियन टेरिटरी है, यहाँ पे जो स्टेट है तो उड़ीसा का कौन सा हो जाएगा? मयूरभंज।
Next question fourteen number question बोला गया, as per medal tally medal tally what was the rank of India in the Asian Shooting Championship twenty twenty three. तो रैंक क्या होगा इंडिया का? तो इंडिया का रैंक आया है सेकेंड रैंक, जिसमें से इंडिया ने टोटल पचपन मेडल जीते, जिसमें से इक्कीस gold, इक्कीस silver and तेरह ब्रॉन्ज जीता है इंडिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर क्या बोला गया, Veerangana Durgavati Tiger Reserve has been included as the fifty fourth tiger reserve of India situated in which state. कौन से स्टेट में है ये? तो वीरांगना दुर्गावती जो फिफ्टी फोर्थ टाइगर रिजर्व बना इंडिया के, वो हो जाएगा मध्य प्रदेश स्टेट में सिचुएटेड है। ओके, ये भी इंपॉर्टेंट होगा W B C S के लिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स, अच्छा वीरांगना दुर्गावती जो टाइगर रिजर्व है वो कौन से कौन से स्टेट पे हो जाएगा? तो वो हो जाएगा मध्य प्रदेश स्टेट पे। एंड कौन सा? ये मध्य प्रदेश का ही सेवेंथ टाइगर रिजर्व है। Next question sixteen number, who has been appointed as a chairman of the Central Board of Indirect Taxes. किसको अपॉइंट किया गया? तो अपॉइंट किया गया है संजय कुमार अग्रवाल को। किसके लिए? सी बी आई सी मतलब Central Board of Indirect Taxes and Customs के लिए संजय कुमार अग्रवाल को अपॉइंट किया गया है। अपॉइंटमेंट से भी क्वेश्चन W B C S में पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। Okay, next question, question number seventeen, the hundred eighth Indian Science Congress I S C twenty twenty three was held in which city. कौन से सिटी में हेल्ड हुआ ये? तो ये हंड्रेड एट जो सेशन हुआ ये हो जाएगा नागपुर में हुआ है। थीम पूछेगा तो क्या होगा तेईस का? थीम हो जाएगा science and technology for sustainable development with women's empowerment, ये ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का थीम हो जाएगा। Next question, question number eighteen, who has won the main single title in the Wimbledon twenty twenty three. तो कौन जीता ये? ये टेनिस टूर्नामेंट होता है, तो जीता है यहाँ पे कार्लोस अल्कराज ने जीता है, जो कार्लोस अल्कराज का फर्स्ट टाइम है। एंड कार्लोस अल्कराज कौन से स्टेट से बिलोंग, कौन से कंट्री से, ये भी पूछे तो कौन से कंट्री हो जाएगा? तो हो जाएगा स्पेन से है। ना वोमेन सिंगल में कौन जीता है? तो वोमेन सिंगल में विंबलडन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में जीता है मार्केटा वंड्रोसोवा ने जीता है। वो कौन से कंट्री के? वो चेक रिपब्लिक के। ठीक है, दोनों ही इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए। नेक्स्ट होगा question number nineteen, who has been honored with the Unique Literary Award twenty twenty-three by the Foundation of the SAARC Writers and the Literature. ठीक है, तो तेईस में इस प्राइज को मिला है, तो किसको मिला है? तो ये हो जाएगा शेख मुजीबुर रहमान को मिला, जो एक्स प्रेसिडेंट है। कौन से? जो प्रेसिडेंट है, एक्स प्रेसिडेंट हो जाएगा कहाँ का? ये बांग्लादेश का। नेक्स्ट होगा question number twenty, who has won the Abel Prize twenty twenty three in mathematics. तो एबल प्राइज जो किसमें दिया जाता है? मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट में दिया जाता है। एंड तेईस में किसको मिला है? तेईस में मिला है लुइस कैफेरेली को। कौन है Luis Caffarelli? Luis Caffarelli Argentinian American है। ट्वेंटी ट्वेंटी टू में किसको मिला था? ट्वेंटी ट्वेंटी टू में मिला था डेनिस पी सुलेवान को। Now He is a professor at the University of the Texas. He is an expert in the partial differential equation in mathematics and establishment का हुआ इस अवार्ड का। दो हज़ार तीन में पहली बार ये अवार्ड दिया गया है। Next question, question number twenty one, who has been received the fifty seven Jnanpith Award twenty twenty three? Jnanpith Award किसमें दिया जाता है? लिटरेचर में दिया जाता है। लिटरेचर में सबसे हाईएस्ट अवार्ड होता है ये ज्ञानपीठ अवार्ड, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा। ओके, सत्तावन किसको मिला है? तो कौन हो जाएगा सत्तावन? तो ये हो जाएगा दामोदर मोजो को मिला है सत्तावन का जो ज्ञानपीठ अवार्ड ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। तो ज्ञानपीठ अवार्ड किसमें दिया जाता है? लिटरेचर में दिया जाता है। ज्ञानपीठ अवार्ड जो हाईएस्ट अवार्ड होता है लिटरेचर में, ठीक है। तो दामोदर मोजो कौन है? दामोदर मोजो हो जाएगा कोंकणी नोवेलिस्ट। ये पूछा जाता है कौन से जगह से, तो कोंकणी नोवेलिस्ट हो जाएगा। Next question, question number twenty two क्या होगा? The joint military exercise Nomadic Elephant twenty twenty three was conducted between India and which other country? India के साथ किसका हुआ है? तो इंडिया के साथ ये होता है मंगोलिया का। कौन सा एडिशन है इस बार का? फिफ्टींथ एडिशन है। प्लेस कहाँ पे हो जाएगा? उलान बातार मंगोलिया हो जाएगा, ठीक है। Next question twenty three number, who has won the main single title in the French Open twenty twenty three tennis tournament है ये, ठीक है। तो कौन जीता है? जीता है नोवाक जोकोविक। कौन से कंट्री के नोवाक जोकोविक? तो हो जाएगा सर्बिया के, ठीक है। ये भी पूछा जा सकता है कौन से कंट्री के। एंड वोमेन सिंगल में कौन जीता है? तो वोमेन सिंगल में जीता है तेईस में ईगा स्वातेक, जो कौन से कंट्री के? जो हो जाएगा पोलैंड, ओके, पोलैंड कंट्री के हैं। Next question twenty four number, question number twenty four बोला गया the first ever special forces military exercise Cyclone one was conducted between India and which country in the Udaipur in January twenty twenty three। तो कहाँ पे हो जाएगा ये, किसके साथ हो हुआ? ये हुआ है इजिप्ट के साथ, ठीक है, Cyclone one. Next question twenty five number, who has been selected as the twenty twenty three laureate of the Pritzker Architecture Prize? ठीक है, तो तेईस में प्रिट्जर आर्किटेक्चर प्राइज किसको मिला है? तो प्रिट्जर जो जो कौन से तरह के प्राइज होता है, ये आर्किटेक्चरल प्राइज होते हैं, ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो किसको मिला है तेईस में? तो ये डेविड एलन चिपरफील्ड को ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में मिला है। नाउ पूछ सकता है ये ट्वेंटी ट्वेंटी में किसको मिला था? ट्वेंटी ट्वेंटी में फ्रांसिस कैरी को ट्वेंटी ट्वेंटी टू में मिला था, ठीक है। ये भी दोनों है, यहाँ पे तेईस है, यहाँ पे बाईस है, दोनों ही इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो आज का ये पार्ट वन में इतने सारे क्वेश्चन रखे जो W B C S current affairs हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट में कुछ क्वेश्चन रखेंगे जो कितना एग्जाम के पहले तक कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देंगे, जिसको जरूर देख के जाना, हो सकता है इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम के लिए, एग्जाम में पूछा भी जा।